हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है आपके अपने इस चैनल पे। सो, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं उन सभी कैंडिडेट के लिए जो कि जेएनयू के अंदर काउंसलिंग करवाना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं। तो अगर आप एक सीरियस स्टूडेंट है तो इस वीडियो को देख सकते हैं, अदरवाइज आप वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीटली यहाँ पर बात करेंगे आपके डॉक्यूमेंट को लेके कि यहाँ पर जो है आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जो है वो एक्चुअली आवश्यकता होती है। हम लोग बात करेंगे यहाँ पे काउंसलिंग से पहले भी, यानी कि सॉरी जब आप काउंसलिंग करवाएंगे तब आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी एंड आपका सिलेक्शन होने के बाद आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, उन दोनों पे हम लोग इस वीडियो के अंदर चर्चा करने वाले हैं। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा वॉच करिए और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए ताकि जब काउंसलिंग वगैरह स्टार्ट हो तो आपको उनका पीडीएफ मिल सके और सारा डिटेल भी टेलीग्राम चैनल के माध्यम से तुरंत आप तक पहुंच पाए। अब हम लोग अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, जब आप काउंसलिंग करवाएंगे, ऑनलाइन जब काउंसलिंग करवाएंगे तब आपको उतनी ज़्यादा डॉक्यूमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी, जैसे फोटो, सिग्नेचर, या फिर आप अगर किसी कैटेगरी में आते हो तो कैटेगरी की, इसके अलावा जो आपका स्कोर कार्ड होता है वो स्कोर कार्ड देना होता है। एनटीए का जो आपके पास स्कोर कार्ड आया है वो स्कोर कार्ड आपको अपलोड करना है। लेकिन जैसे ही आपका सिलेक्शन हो जाता है, कट ऑफ वगैरह आ जाता है, तो उसके बाद बहुत सारे डॉक्यूमेंट की आपको ज़रूरत होती है। आप ऑफलाइन जाएंगे अपने डॉक्यूमेंट लेके तब भी आपको काफ़ी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होती है। अगर आप अदर यूनिवर्सिटी से कंपेयर करेंगे जेएनयू को तो यहाँ पे थोड़े से आपको एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट देखने को मिलते हैं। इसलिए मैं आपको ये वीडियो प्रॉपर तरीके से बना के बता रहा हूँ कि कोई डॉक्यूमेंट नहीं होता है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। ठीक है, एडमिशन कैंसिल नहीं होगा, बिल्कुल पैनिक क्रिएट आप मत करना, पूरी हेल्प आपकी यहाँ पर की जाएगी। ठीक है, डोंट वरी। सो हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो ये जेएनयू के प्रोस्पेक्टस में क्लियरली सारे डॉक्यूमेंट दिए हुए हैं, आपको कौन कौन से जो डॉक्यूमेंट है वो तैयार रखने हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे लिखा हुआ है एनरोलमेंट फॉर्म। ठीक है, ये एनरोलमेंट फॉर्म क्या होता है वो आप समझ लीजिए। जब आप यहाँ पर काउंसलिंग करवाएंगे जेएनयू के लिए अपने कोर्स के लिए, तो जो भी शुरू से लेकर एंड तक जितना प्रोसेस होगा ना उसको लास्ट में आपको प्रिंट करना होता है, वही आपका प्री एनरोलमेंट फॉर्म होता है। हालांकि लास्ट में एक अलग से प्री एनरोलमेंट का फॉर्म आएगा जिसमें सारा डिटेल रहेगा, वही डिटेल रहेगा जो शुरू से एंड तक भरा है, तो एक पेज के फॉर्मेट में आ जाएगा। बस उसको क्या करना है, आपको प्रिंट करना है। तो ये आपको कब लगेगा, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा ना, तब आप जेएनयू में जाओगे ऑफलाइन विजिट करने, तब आपको प्री एनरोलमेंट फॉर्म साथ लेके जाना। तो मतलब ये लगेगा डॉक्यूमेंट मोटा माटी। ठीक है, उसके बाद लिखा हुआ है सेंट्रल लाइब्रेरी एप्लीकेशन फॉर्म, तो इसके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है, ये आपको ऑनलाइन नहीं मिलेगा। जब आप जेएनयू जाएंगे तो वहां पर आपको ये मिल जाएगा। लाइब्रेरी लाइब्रेरी के लिए ये फॉर्म आपको वहां पर फिल करना होता है, तो इसका कोई दिक्कत नहीं है, कोई बड़ा इशू नहीं है, वहां आराम से आपकी हेल्प की जाती है। जेएनयू में जो भी आपके सीनियर वो काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, तो आपको हेल्प मिल जाएगी। उसके अलावा आपको फाइव कॉपीज़ जो रिसेंट की आपकी जो फोटो है वो आपको निकलानी है, आप ज़्यादा भी निकला सकते हैं ताकि प्रॉब्लम नहीं हो। इसके अलावा जितने भी डॉक्यूमेंट है उनके दो दो सेट आपको बना के लेके जाना है, सेल्फ अटैच करके, मतलब आपके खुद के साइन उस पर करने होते हैं और वो आपको डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं। कौन कौन से डॉक्यूमेंट होते हैं, एक तो आपका मैट्रिकुलेशन मीन्स टेंथ की जो मार्कशीट है उसका, ट्वेल्थ का, ठीक है, ये आपको लगेगा। इसके अलावा यहाँ पे फिर वही आपको टू सेट जो है वो बनाने हैं अपने ग्रेजुएशन की मार्कशीट के, ठीक है, या फिर आपके पास आपके पास पासिंग मार्कशीट पासिंग सर्टिफिकेट है या डिग्री है तो उसका भी आपको यहाँ पर दो दो सेट बनाने हैं। ओके, तो ये आपको लगेगा बेसिकली। एंड इसके अलावा देखिए अभी पूरे डॉक्यूमेंट नहीं है, मैं आपको दूसरे पेज से भी बताऊंगा। अभी ओरिजिनल जो यहाँ पर दिया हुआ है उसके थ्रू मैं आपको समझा दे रहा हूँ, क्योंकि इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको शायद बाद में समझ में नहीं आए, लेकिन अगर आप अभी से उनको समझ के रखोगे तो आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, आपको इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। उसके बाद देखिए सर्टिफिकेट है, एससी का है, एसटी का है, ओबीसी का है, पीडब्ल्यूडी का है, या फिर ईडब्ल्यूएस का कोई स्टूडेंट है, ठीक है, तो उनको उनके जो सर्टिफिकेट है वो ज़रूर से यहाँ पर चाहिए होंगे एडमिशन के टाइम पे। ये यहाँ पर फॉर्मेट भी दिया हुआ है, अगर नहीं बना हुआ है तो आप इनके फॉर्मेट को देख के और यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बना सकते हैं। बट अगर आपके पास बना हुआ है पहले से कोई दिक्कत नहीं, अगर बना हुआ है तो आप अपना वाला यूज़ करिएगा। ओके, अब देखिए यहाँ पर सर्टिफिकेट का इतना क्लियर हो गया। उसके बाद यहाँ पर है माइग्रेशन सर्टिफिकेट, जो कि आपको इन ओरिजिनल, ठीक है, ओरिजिनल जो है मार्क्स आपका माइग्रेशन ओरिजिनल चाहिए, उसकी फोटोकॉपी नहीं लगेगी। तो अगर आपके पास माइग्रेशन नहीं है, माइग्रेशन के लिए डिटेल से यहाँ पर दिया हुआ है कि अगर आपके पास एडमिशन के टाइम पे माइग्रेशन नहीं होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, यूनिवर्सिटी आपको टाइम देती है। जेएनयू में भी माइग्रेशन के लिए आपको एफिडेविट सॉरी एक्सटेंशन जो है वो मिल जाएगा कि जैसे एक महीने का देते हैं, डेढ़ महीने का देते हैं, वो बात की बात है, लेकिन आपको एक्सटेंशन मिल जाएगा। जैसे माइग्रेशन क्या होता है कि आपको कॉलेज नहीं मिलता है, आपकी जो कॉलेज है जो कि अटैच है एक यूनिवर्सिटी से, तो आपको माइग्रेशन कहाँ से मिलेगा? कॉलेज से नहीं मिलेगा, आपकी यूनिवर्सिटी से मिलेगा। तो उसके लिए आपको जाना पड़ेगा यूनिवर्सिटी। हो सकता है कि आपकी यूनिवर्सिटी बहुत दूर हो, तो ये चीज़ जो है यूनिवर्सिटी समझती है और इसीलिए आपको टाइम मिलता है। तो माइग्रेशन के लिए फिलहाल आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब आपका एडमिशन कंफर्म हो जाए, यूनिवर्सिटी जाके माइग्रेशन लेके आना और इनको जमा करवा देना। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है माइग्रेशन के लिए। तो यहाँ पर दिया हुआ है देखिए तीस अक्टूबर तक टाइम है आपके पास माइग्रेशन के लिए, कोई इश्यू नहीं है। ओके, अब यहाँ पर एक और जो सर्टिफिकेट लगता है, जो student candidates pursuing their study with some other university institute are required to be submit discontinuously certificate. अब ये सर्टिफिकेट क्या होता है, देखिए जब आप कहीं से अभी कर रहे हैं, मतलब स्टडी कर रहे हैं और वहां से आप यहाँ पर आएंगे तो आपको जो है ये सर्टिफिकेट लगेगा। ये आप अपनी कॉलेज से जो है या इंस्टीट्यूट से पूछ सकते हैं, वहाँ के जो हेड है, जो अथॉरिटी है, वो उस पर वेरीफाई करते हैं, सिग्नेचर करके बस उसको दे देते हैं। यहाँ पर यही चीज़ लिखी हुई है तो वो आपका क्या होगा, काम चल जाएगा, उससे कोई इश्यू आपको नहीं होगा। तो ये आपको चाहिए, आप अपनी कॉलेज में बोलना, वो बस आपको बना के दे देंगे और वही चीज़ आपको यहाँ पर देनी है। अगर आप परसिंग कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं कहीं पर अभी, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर माइग्रेशन अलग चीज़ है। माइग्रेशन के लिए भी यहाँ पर लिखा हुआ है they are also required to be submit the migration certificate, ठीक है। तो ये माइग्रेशन तो अलग हो गया, बट ये उनके लिए जो कर रहे हैं अपना वही सब्जेक्ट में कहीं से, तो उसके लिए ये चाहिए होगा, ठीक है।
अब इसके अलावा यहाँ पर देखिए कोई स्टूडेंट जिसके पास ग्रेजुएशन का मार्कशीट इंटरनेट वाला है, कौन सा है, इंटरनेट वाला है, ओरिजिनल उसका नहीं आता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप ओरिजिनल जो है इंटरनेट वाला डाउनलोड करेंगे मार्कशीट को एंड आप अपने कॉलेज से, ठीक है, या यूनिवर्सिटी से उसको ऑथोराइज करवा लेंगे, उस पर सिग्नेचर करवा लेंगे, उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, उसको अपलोड कर सकते हैं। यही चीज़ यहाँ पर मेंशन है, ठीक है। तो ये क्लियर होना चाहिए उन स्टूडेंट को जिनका रिजल्ट आया नहीं है लेकिन आ जाएगा काउंसलिंग के टाइम तक, ठीक है। तो उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मार्कशीट ओरिजिनल आने में टाइम लगता है, जाहिर सी बात है। तो आप इंटरनेट वाली यूज़ कर सकते हैं, बट कॉलेज से सिग्नेचर उस पर करवा लेना आप, ओके। अब एक और चीज़ है, अब जैसे मान लीजिए कोई स्टूडेंट, ये क्वेश्चन बाद में पूछेंगे इसलिए मैं अभी क्लियर कर देता हूँ। मान लीजिए कोई स्टूडेंट बहुत दूर का है और उसके पास इंटरनेट वाली तो उसने डाउनलोड कर ली, लेकिन सिग्नेचर करवाने के लिए कहाँ जाएगा, तो आप क्या कर सकते हैं, अपने कॉलेज में बात करना कि सर मुझे यहाँ एडमिशन मिल रहा है, वो इंटरनेट वाली वहाँ से डाउनलोड करेंगे, उस पर सिग्नेचर करके और फिर आपको भेज देंगे, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं आप, ओके। एंड ठीक है, इसके अलावा बस यही इतने यहाँ पर डॉक्यूमेंट जो है ऑफिशियली यहाँ पर दे रखे हैं आपके। और जब आप प्री इनरोलमेंट का फॉर्म भरेंगे तो ये कुछ फीस का क्राइटेरिया है, दो सौ अड़सठ रुपये है, दो सौ उन्नीस रुपये है, एम ए एम एस सी के लिए दो सौ अड़सठ रुपये यहाँ पर दिया गया है। और अब देखिए कुछ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की भी आपको ज़रूरत पड़ेगी। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला, वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने ये चीज़ क्लियर करी कि जे एन यू में आपको थोड़ा सा अलग सिस्टम देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कुछ ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट है वो आपको सबमिट करने हैं, ठीक है, एडमिशन के टाइम पे। तो एक तो हो गया आपका प्रोविजनल जो सर्टिफिकेट है वो, ठीक है। इसके अलावा एक आपके पास माइग्रेशन है तो ये भी ओरिजिनल लगेगा, लेकिन माइग्रेशन के लिए एक्सटेंशन लग जाता है। इसके अलावा कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपको जो है वो ओरिजिनल ही लगाना होता है। एंटी रैगिंग या अंडरटेकिंग जो सर्टिफिकेट है वो भी आपको ओरिजिनल ही लगाना है। ये क्या है वो समझाऊंगा अभी मैं आपको, ठीक है, यहीं पे बता देता हूँ। ये एक्चुअली एक तो आपका बनेगा, एक पेरेंट्स का बनेगा। ये इसलिए बनता है ताकि आप जिस भी यूनिवर्सिटी से आए वहाँ पे आपका अच्छा व्यवहार होता है, वो यहाँ पर आपको वेरीफाई करना होता है। तो ये क्या है, लोई से बनेगा, जो वकील वगैरह होते हैं वो बना के देते हैं। इसका पूरा फॉर्मेट आएगा जब जेएनयू काउंसलिंग करवाएगा, सिलेक्शन होगा आपका, ये एंटी रैगिंग जो अंडरटेकिंग सर्टिफिकेट है ये आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। ये आप उसको डाउनलोड करेंगे, फिल करेंगे, साइन सिग्नेचर वगैरह उस पर करेंगे, उसको वेरीफाई करवाएंगे और फिर अपलोड करेंगे, ये ठीक है, वहाँ से बनेगा। ये मैंने नीचे वाला आपको बताया था, वहाँ पर डिसकंटिन्यूसली सर्टिफिकेट, यानी कि अगर आप कहीं से परस्यूम कर रहे हैं अपनी मास्टर वगैरह तो आप इसकी भी आपको जरूरत पड़ेगी, क्लियर। तो ये कुछ आपके जो सर्टिफिकेट है वो। अब इसके अलावा भी देखिए यहाँ पर और भी सर्टिफिकेट है, अगर आप थोड़ा अच्छे से देखेंगे तो मैं आपको और बता देता हूँ। वो तो मैंने सारे बताए आपको कहाँ से, जो ओरिजिनल दिया हुआ है उससे, ठीक है। अब और मैं थोड़ा आपको बताता हूँ कि जैसे टेंथ का मार्कशीट तो आपको चाहिए चाहिए होगा, लेकिन वहां पर साथ में सर्टिफिकेट का भी एक कॉलम आएगा, ठीक है, सर्टिफिकेट का भी कॉलम आएगा कि आपको टेंथ का मेट्रिकुलेशन मेट्रिकुलेशन लिखा रहेगा वहां पर, उसका करना मतलब टेंथ का और प्लस उसका मार्कशीट और सर्टिफिकेट दोनों अपलोड करने होंगे। अब एक दिक्कत आती है मोस्टली स्टूडेंट को, मतलब जिनके पास सर्टिफिकेट नहीं होता है उनका ये रहता है ऑप्शन कि सर हमारे पास सर्टिफिकेट नहीं है, हम क्या करें? तो या तो देखिए आपकी जो मार्कशीट है उस पर लिखा हुआ रहता है विथ सर्टिफिकेट, तो आप उस कंडीशन में उसको यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप मार्कशीट यूज़ करेंगे, क्योंकि जब आपके पास है ही नहीं तो आप कहाँ से यूज़ करेंगे, ठीक है। तो आप इसी चीज़ को वहाँ पर मेंशन करेंगे। ट्वेल्थ में भी सेम सीन रहेगा, मार्कशीट लगेगी और सर्टिफिकेट लगेगा। ओके, अदर में आपको ये सर्टिफिकेट वाला सिस्टम थोड़ा कम देखने को मिलता है, बट यहाँ ये ऑप्शन आता है, हर साल आता है। मैं कई सालों से गाइड कर रहा हूँ स्टूडेंट को जो जेएनयू के लिए काउंसलिंग करवाते हैं, ठीक है। अब देखिए उसके अलावा आपको यूजी का जो मार्कशीट है या सर्टिफिकेट है वो दोनों आपको लगेगा। तो यहाँ पे जैसे मैंने यूजी लिखा, फिर बीए, बीएससी, बीकॉम जो भी आपका बीटेक वगैरह आपने किया है उसका आपका लगेगा, मतलब ग्रेजुएशन का टोटल मिला के बात करें। उसके अलावा यहाँ पर कैटेगरी सर्टिफिकेट, ये चीज़ हमने वहाँ पर भी डिस्कस करी थी, यहाँ पे मैं फास्टली थोड़ा बता देता हूँ। वही है, इसमें S C, S T, O B C, W S वगैरह को चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, कैरेक्टर सर्टिफिकेट का थोड़ा सा जिक्र कर लेता हूँ। कैरेक्टर, कैरेक्टर सर्टिफिकेट हर स्टूडेंट को चाहिए होगा भाई, बिल्कुल सर सबको ही यहाँ पर चाहिए होगा, चाहे आप प्राइवेट कॉलेज से कर रहे हो, इग्नू से कर रहे हो, कहीं से भी कर रहे हो, बट आपको ये तो कर, बनवाना ही पड़ेगा कैरेक्टर सर्टिफिकेट। अगर आप के पास मतलब वहाँ से नहीं मिलता है तो इसका एक फॉर्मेट आएगा, मैं आपको पहुंचा दूंगा टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, आप वहां से डाउनलोड करके भी बनवा सकते हैं। इसके अलावा डिग्री मार्कशीट वगैरह का एक ऑप्शन वहां आता है, तो आप इसमें मार्कशीट यूज कर सकते हैं, डिग्री आपके पास तुरंत नहीं होगी। ओके, इसके अलावा माइग्रेशन का मैंने आपको बता दिया, फोटो सिग्नेचर लगेगा, और इसके अलावा एक जो है इनकम सर्टिफिकेट ये आपका जरूर से लगेगा, लेकिन ये किसका लगेगा वो मैं क्लियर कर देता हूँ। जिन स्टूडेंट को स्कॉलरशिप चाहिए उन स्टूडेंट का लगता है, जिसको आई मीन जो स्टूडेंट स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल नहीं है उसका इनकम सर्टिफिकेट नहीं लगता है। इनकम सर्टिफिकेट बेसिकली इसलिए लगता है ताकि आपका इनकम देखा जाए, उसके बेस पे आपको स्कॉलरशिप मिले, ठीक है। तो ये भी आपको काउंसलिंग के टाइम पे जरूरत नहीं पड़ेगी, सिलेक्शन के बाद जरूरत पड़ेगी। ओके, तो ये सारे डॉक्यूमेंट थे जो कि आपको स्पेशली जेएनयू में चाहिए काउंसलिंग के टाइम पे, मतलब आपका एडमिशन होने के बाद काउंसलिंग जब कराएंगे उसका भी मैंने बताया, और आफ्टर कट ऑफ सिलेक्शन आपका उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे वो भी मैंने आपको सारा क्लियर किया। अब भी अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो या तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आपको मेरा पर्सनल Instagram आईडी दिया गया है उस पर फॉलो करके और आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। आपका जो भी क्वेश्चन होगा अगर रिप्लाई कर पाऊंगा तो मैं ज़रूर आपको उस क्वेश्चन का रिप्लाई कर दूंगा, आप मुझसे पूछ सकते हैं। ओके, सो इस वीडियो में गाइस इतना ही। होपफुली वीडियो आप सबके लिए यूजफुल रहा होगा, तो ज़रूर से आप लाइक करेंगे। चैनल पे नए हैं, आगे हेल्प चाहिए तो आप ज़रूर से इसको भी सब्सक्राइब करेंगे। Okay, so thank you so much again.